class 10th की light चैप्टर की इस नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चंस करते हैं। तो सबसे पहले पेज नंबर 180 के क्वेश्चंस कर रहा हूँ मैं, जो तुम्हारी NCERT का है। Define one dioptre of power of a lens. तो one dioptre is power of a lens whose focal length is one metre. तो एक डायोप्टर अगर पावर हुई तो फोकल लेंथ वन मीटर होगी, इस बात का ध्यान रखना। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a convex lens forms a real and inverted image. तो convex lens रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है of a needle at a distance 50 centimetre from it. सबसे पहले तो डायग्राम को समझने की कोशिश किया करो कि हमारे पास सपोज करो एक convex lens है, हमारे पास क्या है कि वो एक रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है नीडल की at a distance of 50 centimetre from it. तो सीधी सी बात है, इमेज डिस्टेंस दे रखा है तुम्हें, यानी कि वी दे रखा है तुम्हें 50 सेंटीमीटर। अब रियल इमेज है और इन्वर्टेड इमेज है। रियल इमेज convex lens के केस में हमेशा पॉजिटिव होगा डिस्टेंस, साइन कन्वेंशन से। Where is the needle placed in front of convex lens if the image is equal to size of object. अब ध्यान से देखो, सबसे पहली चीज़ कहते हैं कहाँ ऑब्जेक्ट को प्लेस करें जब हमारे पास जो इमेज है और ऑब्जेक्ट का साइज जो है वो बराबर है, यानी कि दोनों की जो भी लेंथ होगी या हाइट होगी वो बराबर है। और हमें इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है, हमें इस पर्टिकुलर केस में पावर भी निकालनी पड़ेगी lens की। अब ध्यान रखना, मैंने ये केसेस केस कब करवाया था, जब हमारे पास टू एफ पे रखा हुआ हो ऑब्जेक्ट, तो इमेज भी टू एफ पे फॉर्म होती है, ठीक है। ये इमेज है, ये तुम्हारे पास ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, अब u की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, फिर u की वैल्यू भी हमारे पास कितनी आएगी, 50 सेंटीमीटर आएगी, लेकिन साइन कन्वेंशन से उसके आगे निशान आएगा माइनस का। तो v हमारे पास पॉजिटिव 50 होगा, u हमारे पास नेगेटिव 50 आएगा। अब देखो ना, ये टू एफ का डिस्टेंस आ गया अपने पास, टू एफ कितना हो गया, 50। अब खुद देखो जो एफ होता है वो हाफ होता है टू एफ का, तो फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी, 25 सेंटीमीटर। तो फोकल लेंथ आ जाएगी 25 सेंटीमीटर, लेकिन ये आएगी पॉजिटिव में, किसमें आएगी, पॉजिटिव में। अब ऑब्वियस ही बात है, इसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 25 को किससे डिवाइड कर दोगे, 100 से। अब मीटर में क्यों कन्वर्ट किया, ताकि हम पावर निकाल सकें। तो पावर हमारे पास होती है वन अपॉन एफ, यानी कि one upon twenty five upon hundred, तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव हो जाएगी। काट के हमारे पास क्या आ जाएगा, पावर आ जाएगी 4 डायोप्टर, और ये पॉजिटिव 4 डायोप्टर आएगी क्योंकि हमारे पास lens कौन सा है, हमारे पास lens है convex lens.
जो नेक्स्ट क्वेश्चन है तुम्हारे पास वो क्या है, find the power of concave lens of focal length two metre. अब concave lens है यार, concave lens की जो फोकल लेंथ होती है वो हमेशा नेगेटिव में होती है, ठीक है। तो इसका मतलब जो फोकल लेंथ गिवन है तुम्हें वो माइनस टू मीटर गिवन है। अब यहाँ ऑलरेडी मीटर में गिवन है, तो पावर क्या होता है वन अपॉन एफ बोले तो वन अपॉन माइनस टू काट के आ जाएगा minus zero point five dioptre. तो ये तुम्हारे पास क्या है, पावर है हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास हम लोग NCERT के क्वेश्चन भी इस वीडियो में ही करने वाले हैं, तो ये वीडियो लेंथ ही जाने वाली है और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाली है, क्योंकि सारी की सारी चीज़ें हम इस वीडियो में करेंगे। तो NCERT एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following material can not be use to make a lens. Clay को यूज़ नहीं कर सकते तुम, क्योंकि क्ले में से light पास ही नहीं होती है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास वो है image formed by concave mirror. ध्यान रखना कॉनकेव मिरर है, कॉनकेव मिरर कोई इमेज बना रहा है, ठीक है, और जो इमेज है वो वर्चुअल है, इरेक्ट है और लार्जर है ऑब्जेक्ट से। वर्चुअल का मतलब मिरर के केस में जो इमेज है वो यहाँ कहीं फॉर्म हो रही है, इरेक्ट है और मैग्नीफाइड है इस ऑब्जेक्ट की। अब ये केस तभी था जब फोकस और पोल के बीच में तुम्हारे पास क्या हो, ऑब्जेक्ट रखा हुआ हो। तो ऑब्जेक्ट कहाँ पे होगा, पोल और फोकस के बीच में। रे डायग्राम देखना, इसके रे डायग्राम बना के देखना। देखो ray parallel to principal axis always passes through focus, a ray which falls on pole make equal and opposite angle. बाकी आगे एक्सटेंड कर देना, देखो यहाँ पे जाके तुम्हारे पास वर्चुअल इमेज बन जाएगी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, where should be an object is placed in front of a convex lens. अब convex lens है तुम्हारे पास, हम ऑब्जेक्ट को कहाँ प्लेस करें कि हमारे पास रियल इमेज आए, ठीक है। अब इसका तो फंडा एक ही है यार, तुम फोकस के ऊपर रखोगे तो इन्फिनिटी पे रहेगा, लेकिन ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में नहीं होना चाहिए, बाकी कहीं भी हो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो लिखा हुआ ना अपना, where should be an object is placed in front of a convex lens to get a real image of size of the object, और बोला हुआ कि साइज सेम होगा, ठीक है। साइज सेम कब होता है, जब टू एफ पे रखा हुआ हो तो ही तो तुम्हारे पास इमेज भी टू एफ पे बनेगी। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा at twice the focal length, two times focal length पे रखोगे ऑब्जेक्ट को। जो फोर्थ क्वेश्चन था तुम्हारे पास वो क्या है, a spherical mirror and a thin spherical lens have each focal length of minus fifteen centimetre, the mirror and lens are likely to be. अब ध्यान से देखो, तुम्हारे पास मिरर, कौन से वाले मिरर की फोकल लेंथ जो होती है वो नेगेटिव होती है कॉनकेव की, तो मिरर होगा कॉनकेव मिरर, क्योंकि कॉनकेव मिरर की फोकल लेंथ जो होती है वो रियल होती है और वो नेगेटिव में होती है। लेकिन lens के केस में माइनस फिफ्टीन किसकी होगी, concave lens की, क्योंकि concave lens के केस में वर्चुअल फोकस होती है ना। तो इसका मतलब दोनों के दोनों जो होंगे हमारे पास कॉनकेव होंगे, और ये हमें पता कहाँ से चला, साइन कन्वेंशन से, क्योंकि फिफ्टीन के आगे जो साइन है वो नेगेटिव का लगा हुआ है।
जो फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास, no matter how far you stand from a mirror your image appear to be erect. अब वो कौन सा मिरर है जिसमें ऐसा होता है कि जो तुम्हारी इमेज है वो हमेशा इरेक्ट नज़र आए? तो वो मिरर है हमारे पास कॉन्वेक्स मिरर। ये देखो तुम्हारे पास कॉन्वेक्स मिरर है, कहीं पे भी ऑब्जेक्ट को रख दो, a ray parallel to principal axis appears to be coming from virtual focus, ठीक है। A ray which falls on pole make equal angle. जब तुम इसको एक्सटेंड करोगे तो तुम्हारे पास यहाँ कहीं इमेज फॉर्म होगी। ये तुम्हारे पास क्या है, इमेज, और ये तुम्हारे पास क्या है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो तुम्हारे पास क्या है, अपने पास the mirror is likely to be convex. Plane mirror के केस में भी ऐसा ही होता है। प्लेन मिरर के केस में तुम्हारे पास क्या होगा, देखो ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है, इमेज यहाँ फॉर्म होगी, ठीक है। इमेज हमेशा इरेक्ट होगी और वर्चुअल होगी, शीशे के अंदर इमेज फॉर्म होती है ना, तो वो ध्यान रखना। नेक्स्ट है तुम्हारे पास six question, which of the following lens would you prefer to use while reading small letter found in dictionary. कौन सा lens यूज़ करते हो, मैग्नीफाइंग ग्लास यूज़ करते हो? जो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है तुम्हारे पास वो कौन सा होता है, कॉन्वेक्स होता है। लेकिन अब खुद देखो ना, इसकी फोकल लेंथ फिफ्टी सेंटीमीटर नहीं होनी चाहिए। फिफ्टी सेंटीमीटर होगा तो तुम्हें अपना ढंग से फोकस करने के लिए ऑब्जेक्ट को कितनी दूर रखना पड़ेगा, और तुमने पढ़ने तो बुक के लेटर पढ़ने हैं ना तुमने, तो तुम्हारे पास lens कॉन्वेक्स चाहिए जिसकी फोकल लेंथ छोटी हो, यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। नेक्स्ट है हमारे पास, we wish to obtain an erect image of an object using concave mirror. ये रे डायग्राम में पहले बना रख, बताया था कि हमारे पास जो हमें ऑब्जेक्ट होगा वो फोकस और पोल के बीच में प्लेस करना होगा। जो इमेज होगी वो अपने पास वर्चुअल बनेगी, इरेक्ट बनेगी और मैग्नीफाइड बनेगी, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name the type of mirror used in following situation. Headlight of car, car की हेडलाइट में कॉन्केव मिरर यूज़ होता है, ठीक है, क्योंकि क्या होता है ना, बल्ब यहाँ कहीं लगा होगा और बल्ब से जो भी light पीछे की तरफ को भी जाएगी वो रिफ्लेक्ट होके आगे ही जाएगी फिर, तो इसीलिए हम लोग जो मिरर यूज़ करते हैं वो कौन सा मिरर यूज़ करते हैं, कॉन्केव मिरर यूज़ करते हैं। साइड या फिर रियर व्यू मिरर में हम हमेशा कॉन्वेक्स मिरर को यूज़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर हमेशा ही वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है और जो साइज़ होता है ऑब्जेक्ट का वो छोटा होता है, तो कम जगह में भी ना बहुत सारी चीज़ों को हम देख पाते हैं। अगर सोलर फर्नेस की बात करें, यानी कि तुम्हारे पास देखो ना सनलाइट से खाना बनाना है या फिर सनलाइट से टेम्परेचर ज़्यादा अचीव करना है, तो हम बेसिकली क्या करते हैं, हम कॉन्केव मिरर को यूज़ करते हैं। कॉन्केव मिरर सन से आने वाली light को एक पॉइंट पे फोकस करता है, जिससे बहुत सारी जो हीट है वो जनरेट हो सकती है, बहुत सारी हीट जो है वो जनरेट हो सकती है। इसीलिए हम लोग कौन से मिरर को यूज़ कर रहे हैं, कॉन्केव को यूज़ कर रहे हैं। तो जो फर्स्ट वाला केस है, हेडलाइट में कॉन्केव मिरर यूज़ कर रहे हैं, साइड या फिर रियर व्यू में कॉन्वेक्स को यूज़ कर रहे हैं, सोलर फर्नेस में हम लोग कॉन्केव मिरर को यूज़ कर रहे हैं। जो नेक्स्ट है हमारे पास वो क्या है, वन हाफ ऑफ, अब ये ना ये बढ़िया क्वेश्चन है, इसमें ये बोल रखा है कि हम lens का हाफ पोर्शन जो है ना उसको ढक देते हैं, तो बताओ जो इमेज फॉर्म होगी उसमें वो फॉर्म होगी या नहीं होगी, ठीक है। तो सीधी सी बात है, क्या होता है कि इमेज तो फॉर्म होगी। देखो तुम्हारे पास अगर तुम इस पोर्शन को ढक दो, ऊपर से तो refraction हो रही है ना, जब ऊपर से refraction हो रही है तो इमेज बनेगी ही बनेगी, ठीक है। बस होगा क्या, क्योंकि हाफ ही light रिफ्रैक्ट हो पा रही है, पहले lens जब पूरा था तो नीचे से भी refraction होगी, ऊपर से भी refraction होगी, बट इस पर्टिकुलर केस में क्या हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ आधी ही light जो है वो रिफ्रैक्ट हो पा रही है, इसीलिए जो ऑब्जेक्ट बनेगा वो उसी, इसीलिए जो इमेज बनेगी वो उसी पोजीशन पे बनेगी, लेकिन उसकी इंटेंसिटी हाफ होगी, यानी कि उसको जो ब्राइटनेस शार्पनेस होगी वो हाफ होगी एज़ कंपेयर टू जब हम लोग पूरे lens से इमेज फॉर्म करेंगे। तो नाइन्थ क्वेश्चन तो इसके ऊपर था। जो टेंथ क्वेश्चन है वो हमारे पास न्यूमेरिकल है, ठीक है। अब ये न्यूमेरिकल जो है वो हमें इस न्यूमेरिकल को ना इंटरप्रेट करना बता देता हूँ कि हमने कैसे करना है इसको पूरे को। तो इसमें देखो तुम्हारे पास सबसे पहले ये फाइंड आउट करना होता है कि गिवन क्या क्या है। An object five centimetre in length, तो ऑब्जेक्ट जो है वो फाइव सेंटीमीटर है लेंथ में, तो इसका मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दे रखा है पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। Is held twenty five centimetre away from converging lens. अब उसको हमने कहाँ रखा है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर अवे रखा हुआ है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है। अब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ना हर केस में, चाहे मिरर हो चाहे lens हो, उस केस में नेगेटिव ही होता है। फोकल लेंथ तुम्हें दे रखी है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। कन्वर्जिंग lens है, कन्वर्जिंग lens से हमें ये पता चल गया कि हमारे पास convex lens है और convex lens की जो फोकल लेंथ है वो टेन दे रखी है, और ये क्या होगी हमारे पास प्लस टेन सेंटीमीटर होगी। Draw ray diagram and find the position and size and nature of image formed. तो सीधी सी बात पता क्या है, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U से ना वी की वैल्यू निकाल देंगे और कैलकुलेट करके हमारे पास वी की value sixteen point six seven centimetre आएगी। साइन कन्वेंशन को यूज़ करना है, जो यू है हमारे पास माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सब यहाँ पे दे रखा है करके, मैं जस्ट बता रहा हूँ एक बार। अब देखो वी पॉजिटिव आ रहा है, जब भी convex lens के केस में वी पॉजिटिव आता है, वी पॉजिटिव आने का मतलब है जो इमेज होगी वो रियल होगी, जो इमेज होगी वो रियल होगी। फिर हम लोगों ने क्या करना है, मैग्नीफिकेशन निकालनी है। मैग्नीफिकेशन के लिए अपने पास क्या फार्मूला है, वी अपॉन यू, और दूसरा formula height of image upon height of object. तो यहाँ से हम सीधी सी बात है ना, हाइट ऑफ इमेज निकाल सकते हैं, और हाइट ऑफ इमेज आएगी minus three point three three centimetre.
अब जब हाइट ये आ रही है नेगेटिव है, नेगेटिव हाइट होने का मतलब क्या है, इन्वर्टेड है तुम्हारे पास, ठीक है। और हाइट की जो वैल्यू है वो देखो ऑब्जेक्ट हाइट से कम आ रही है, इसका मतलब जो इमेज है वो क्या है, स्मॉल है। तो इमेज रियल होने का पता चला जो वी के आगे साइन था उससे, और इन्वर्टेड होने का पता चला जो भी हाइट ऑफ इमेज थी उसके आगे जो साइन लगा हुआ था उससे, और जो भी वैल्यू थी उससे हमें क्या पता चला कि जो इमेज होगी वो छोटी होगी एज़ कंपेयर टू ऑब्जेक्ट। जो नेक्स्ट है हमारे पास न्यूमेरिकल वो क्या है, concave lens of focal length 15 centimetre. Concave lens है पहली बात तो देखो concave lens होता है ये वाला lens, ठीक है। इसकी फोकल लेंथ हमें दे रखी है 15 सेंटीमीटर। अब इसमें वर्चुअल फोकस होती है, माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर होगा। ये क्या करता है, एक इमेज बनाता है 10 सेंटीमीटर फ्रॉम lens, lens से 10 सेंटीमीटर आगे इमेज बनाता है, यानी कि वी जो है अपने पास क्या है, 10 सेंटीमीटर है। How far is the object placed, इस पर्टिकुलर केस में हमें यू निकालना है, ठीक है। वही lens मेकर फार्मूला से यू तो निकल ही जाएगा, one upon F is equal to one upon V minus one upon U, और यहाँ से ना हमारे पास यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस थर्टी सेंटीमीटर। अब मैंने क्या बताया था, हमारे पास कोई भी lens क्यों ना हो, यू हमेशा नेगेटिव में निकलेगा, ठीक है। रे डायग्राम बनाओगे, रे डायग्राम साइड में दे रखा है, जैसे ही बनाना है वो अपने पास है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, थोड़ा सा जो इमेज है वो डिस्टॉर्टेड सा हो गया, पर मैं कोशिश करता हूँ इसको भी समझाने की। एक ऑब्जेक्ट है, देखो मैं गाइडलाइन दे रहा हूँ कि कैसे करना है, ठीक है। कैलकुलेशंस करना जो है वो तुम लोगों का काम है, वो कैलकुलेशन जो होंगी वो खुद करनी पड़ेंगी। An object is placed at a distance of 10 centimetre from convex mirror. सबसे पहली चीज़ कॉन्वेक्स मिरर होता कैसे, चलो ये रहा कॉन्वेक्स मिरर और ऑब्जेक्ट को हमने 10 सेंटीमीटर पर रख दिया। चलो ठीक है भाई, ये हमारे पास हो गया 10 सेंटीमीटर। कहने का मतलब क्या है, अपने पास जो u हुआ वो हुआ माइनस टेन सेंटीमीटर। मैंने बताया था u हमेशा नेगेटिव होता है। दूसरी चीज़, convex mirror of focal length 15 centimetre, focal length 15 centimetre दे रखी है। कॉन्वेक्स जो मिरर होता है तुम्हारे पास उसकी फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव में होती है, तो ये प्लस फिफ्टीन आएगा तुम्हारे पास, कितना आ जाएगा, प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर आएगा तुम्हारे पास, ठीक है। Find the position and nature of image, position निकालना है और नेचर निकालना है इमेज का। तो सबसे पहली चीज़ क्या है कि अपने पास फोकल लेंथ दे रखी है, यू दे रखा है, अपन लोग फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, देखो मिरर फार्मूला लगाएंगे। अब ये जो मिरर फार्मूला है ये जब हम अप्लाई करेंगे तो अपने पास v आ जाएगा पॉजिटिव सिक्स सेंटीमीटर। अब v positive six centimetre आने का मतलब क्या है, जो तुम्हारे पास इमेज है वो कहाँ फॉर्म हो रही है, हमारे lens के राइट हैंड साइड पे फॉर्म हो रही है। तो जब तुम्हारे पास मिरर फार्मूला से v की वैल्यू पॉजिटिव सिक्स आ जाएगी, पॉजिटिव का मतलब है तुम्हारे पास जो भी मिरर के केस में अगर v positive आ रहा है तो इसका मतलब ये होता है कि वर्चुअल इमेज बन रही है।
मिरर के अंदर बन रही है ना इमेज तो, ठीक है। और वर्चुअल इमेज बन रही है तो फिर मैग्नीफिकेशन निकाल दो। मैग्नीफिकेशन क्या होता है, हम अपने पास अपना माइनस वी अपॉन यू होता है मैग्नीफिकेशन, वहाँ से मैग्नीफिकेशन की वैल्यू आ रही है प्लस ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अब मैग्नीफिकेशन के आगे पॉजिटिव के साइन का मतलब होता है इरेक्ट इमेज बन रही है, और देखो मैग्नीफिकेशन एक से छोटी है, ज़ीरो पॉइंट सिक्स है, इसका मतलब इमेज जो है वो स्मॉल बन रही है। तो ये कुछ एक चीज़ें होती हैं जिनका ध्यान रखना है और फॉर्मूले हैं उनका ध्यान रखना है। अब इसमें फॉर्मूले में देखो ना, मैग्नीफिकेशन का formula minus V upon U है, तो वी को प्लस सिक्स पुट करेंगे, लेकिन जो यू होगा उसको माइनस टेन पुट करेंगे, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास वो है the magnification produced by plane mirror is plus one, what does it mean. देखो मैग्नीफिकेशन प्लस वन है, इससे हमें क्या पता चलता है, प्लेन मिरर की मैग्नीफिकेशन प्लस वन ही होती है। इसका मतलब ये है, सबसे पहले ये चीज़ देखो पॉजिटिव साइन लगा है, पॉजिटिव साइन का मतलब इरेक्ट इमेज बनेगी। दूसरी भी बात मैग्नीफिकेशन वन है, मैग्नीफिकेशन का वन का मतलब होता है सेम साइज़ की इमेज बनेगी जैसा कि ऑब्जेक्ट है। तीसरी बात, हमारे पास प्लेन मिरर है, ठीक है, मैग्नीफिकेशन प्लस प्लस में इरेक्ट वन सेम साइज़ की और वर्चुअल इमेज बनेगी। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन है तुम्हारे पास तुम्हारी NCERT का, इसमें ऑब्जेक्ट की लेंथ तुम्हें दे रखी है फाइव सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट की लेंथ का मतलब होता है ना हाइट दे रखी है हमें ऑब्जेक्ट की, पाँच सेंटीमीटर दे रखी है, और ऑब्जेक्ट को हमने कितने डिस्टेंस पे रखा हुआ है अपना कॉन्वेक्स मिरर के आगे। कॉन्वेक्स मिरर जो होता है वो ये वाला मिरर होता है, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर के आगे रखा हुआ है, यानी कि यू की वैल्यू अपने को दे रखी है minus twenty centimetre. Radius of curvature, हमें इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर दे रखा है थर्टी सेंटीमीटर। अब क्या होता है कि फोकल लेंथ निकालनी है ना, वो रेडियस ऑफ कर्वेचर का हाफ होता है, यानी कि फिफ्टीन सेंटीमीटर फोकल लेंथ होगी, और ये फोकल लेंथ पॉजिटिव होगी because हमारे पास जो मिरर है वो कॉन्वेक्स मिरर है। कॉन्वेक्स मिरर की जो फोकल लेंथ होती है ना वो पॉजिटिव होती है। तो बेसिकली होगा क्या, देखो मैंने हाइट अपने को दे रखा था, यू अपने को दे रखा था, रेडियस ऑफ कर्वेचर से मैंने फोकल लेंथ निकाल दी है। अब मैं इसमें फॉर्मूला लगा रहा हूँ, कौन सा, मिरर फार्मूला। मिरर फार्मूला से मैंने वी की वैल्यू निकाल दी और वी आ रहा है पॉजिटिव। वी पॉजिटिव आएगा तो इसका मतलब मैंने बताया था, अगर वी पॉजिटिव आ रहा है इसका मतलब इमेज क्या बन रही है हमारे पास, वर्चुअल। मिरर के केस में वर्चुअल बनती है। फिर वहाँ से मैंने क्या किया, मैंने हाइट ऑफ इमेज निकाल दी। देखो मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला पुट किया ना हमने, magnification is equal to height of image upon height of object is equal to minus V upon U. तो अपने पास जो हाइट है वो कितनी आ रही है, प्लस टू पॉइंट वन फोर। अब देखो हाइट जो है वो पॉजिटिव है, इसका मतलब जो इमेज है वो क्या है, इरेक्ट है, सीधी बन रही है इमेज। दूसरी बात, ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी थी, 5 सेंटीमीटर, इमेज की हाइट कितनी है, 2.14, और इमेज क्या बन रही है, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट बन रही है हमारे पास इमेज। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है, कैलकुलेशन एलसीएम्स का ध्यान रखना है, साइन कन्वेंशंस का ध्यान रखना है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास हमारी NCERT की बुक में, वो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 15। तो क्वेश्चन नंबर 15 के according an object of size 7 centimetre, देखो भाई ऑब्जेक्ट का साइज तो दे रखा है 7 सेंटीमीटर, मतलब हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट अपने को दे रखी है 7 centimetre, is placed at 20 centimetre in front of concave mirror. Mirror concave है, इसके आगे हमने 20 सेंटीमीटर पे रखा हुआ है, यानी कि यू की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर। फोकल लेंथ हमें दे रखी है 18। जो कॉन्केव मिरर होता है उस केस में जो फोकल लेंथ होती है वो नेगेटिव होती है, माइनस एटीन सेंटीमीटर आएगी। At what distance from the mirror should a screen be placed so that a sharp focused image can be obtained? अब ध्यान रखना, जब ये ऐसा क्वेश्चन आए ना कि तुमसे ये पूछा हुआ है at what distance from the mirror should a screen be placed, इसका मतलब ये अपने से वी की वैल्यू पूछ रहे हैं। सिंपल सी बात है, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में मैं क्या करूँगा, देखो हमने फॉर्मूला लगाया कौन सा, मिरर फार्मूला। मिरर फार्मूला से वी की वैल्यू निकाल दी। माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर का मतलब है जिस साइड ऑब्जेक्ट है उसी साइड में रखूँगा किसको, अपना स्क्रीन को। तो जो नेगेटिव साइन है in case of concave mirror वो ये बनाता है कि इमेज बनेगी हमारे पास रियल, रियल इमेज बन रही है, ठीक है। साइज और नेचर निकालना, तो एक चीज़ तो मैंने बता दी वी से कि रियल इमेज बन रही है। मैग्नीफिकेशन निकाल के देख लेंगे इसकी। मैग्नीफिकेशन का अपने पास फॉर्मूला क्या होता है, height of image upon height of object is equal to minus V upon U. Cross multiply करेंगे, हमारे पास हाइट ऑफ इमेज का ये फॉर्मूला बन जाएगा। अब खुद देखो ना, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट तो 7 थी, ठीक है, हाइट ऑफ इमेज कितनी थी, ऑब्जेक्ट कितनी थी, प्लस सेवन सेंटीमीटर। वी अपने पास माइनस फिफ्टी फोर है, यू अपने पास माइनस ट्वेंटी सेवन है, जो हाइट ऑफ इमेज आ जाएगी वो माइनस फोर्टीन सेंटीमीटर आ जाएगी। अब देखो हाइट ऑफ इमेज है नेगेटिव, यानी कि इन्वर्टेड इमेज बनेगी। दूसरी बात क्या है, अपने पास वैल्यू 14 आ रही है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना था 7, डबल आ रही है वैल्यू, एनलार्ज्ड इमेज बनेगी, एनलार्ज्ड इमेज। तो ये हमारे पास जो है ना अपना नेचर था इमेज का, और कहाँ स्क्रीन प्लेस करेंगे वो था। ऐसे ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखना, अगर स्क्रीन प्लेस करने वाले क्वेश्चन है तो कुछ अलग नहीं है, निकालना वी ही है हमने।
नेक्स्ट है अपने पास sixteen question, find the focal length of a lens of power two dioptre. देखो ना यार, अपने पास पावर का फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ, तो F is equal to one upon P, ठीक है ना। तो पावर थी अपने पास माइनस टू, तो ये कितनी हो जाएगी अपने पास माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव, लेकिन ये मीटर में आएगी, इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर आएगी फोकस, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर आएगी फोकल लेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, a doctor has prescribed a corrective lens of power plus one point five dioptre. तो प्लस वन पॉइंट फाइव डायोप्टर का lens बोला हुआ है डॉक्टर ने कि भैया ये लगाओ अगर आंखें ठीक करनी है तो। Find the focal length of lens and is prescribed lens diverging और कन्वर्जिंग। तो सबसे पहले तो ना फोकल निक-, फोकल लेंथ निकाल के देखते हैं, वो होता है वन अपॉन पी। अभी अभी जो हमने क्वेश्चन किया इससे पहले उसमें वन अपॉन पी था, तो focal length is equal to one upon one point five metre में निकलेगा। इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगा तो अपने पास क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर में आ जाएगा। प्लस सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर आ रही है जो फोकल लेंथ है वो। अब यार कौन सा lens है जिसमें फोकल लेंथ पॉजिटिव आती है? convex lens है, ऑब्वियस ही बात है। तो convex lens जो है वो बोला है डॉक्टर ने, और जो फोकल लेंथ है वो है प्लस सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर। तो इसके साथ हमारे NCERT के सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो हैं, जैसे मैंने सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले बताए हैं और डायरेक्शन बताई है कि कैसे होंगे, ये कॉपी में करने हैं, ढंग से करने हैं, हर क्वेश्चन की जो कैलकुलेशन है उसको करना है, तभी क्लैरिटी मिल पाएगी। और जो मेन मेन चीज़ें हैं कि जो वी है, जो वी का साइन है हमें वो क्या बताता है, जो height of object, height of image है उनके साइन हमें क्या बताते हैं, मैग्नीफिकेशन की वैल्यू हमें क्या बताती है, ये सब चीज़ें जो होंगी वो इन क्वेश्चन को ढंग से करने के बाद खुद ब खुद क्लियर हो जाएंगी। तो इसके साथ हमारा टेंथ क्लास का जो light चैप्टर है वो ओवर हो जाता है।